हेलो दोस्तों, अब तक तो आपको यह सूचना मिल ही गई होगी कि गृह मंत्रालय ने आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत 4 मई से आगे 2 सप्ताह की लॉकडाउन अवधि को बढ़ाने के लिए आदेश जारी कर दिया है। तो आज हम हमारे इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि इस लॉकडाउन के दौरान किन तरह की पाबंदियां होंगी और किस तरह की छूट होगी आम जनता को। इसके साथ ही किस किस जोन में देश के सभी भागों को बांटा गया है और कौन से जोन में किस तरह की छूट होगी, किस तरह की पाबंदियां होंगी, बिहार में कौन से जिले किस जोन में आ रहे हैं, हम इन्हीं सभी बातों पर आज आपको कुछ जानकारी देने जा रहे हैं। कुल मिलाकर lockdown-3.0 में कौन कौन से दिशा निर्देश जारी हुए हैं, हम उन्हीं सारी बातों को आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो कृपया पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए लॉकडाउन को 2 सप्ताह के लिए बढ़ाया गया है। हालांकि इस बार ग्रीन और ऑरेंज जोन में पहले से अधिक छूट दी जाएगी। सोशल डिस्टेंसिंग के नियम पहले की तरह जारी रहेंगे। ट्रकों और मालवाहक वाहनों को किसी पास की जरूरत नहीं होगी। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में रेड जोन के तहत 130 जिले, ऑरेंज जोन के तहत 284 जिले और ग्रीन जोन के तहत 319 जिलों को रखा गया है। तो कोरोना की स्थिति हमारे देश में क्या होती जा रही है, आप देख सकते हैं कि 130 जिले रेड जोन के तहत हैं, ऑरेंज जोन के तहत 284 जिले आ चुके हैं और ग्रीन जोन के तहत 319 जिलों को रखा गया है। हर सप्ताह इसका आकलन किया जाएगा और संक्रमित मामलों के अनुसार जोन में बदलाव होगा। ऐसा भी हो सकता है कि रेड जोन में आने वाले जिलों को उनकी स्थिति को देखते हुए, उसका आकलन करते हुए ऑरेंज जोन या ग्रीन जोन में भी लाया जा सकता है। गृह मंत्रालय की ओर से रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन के लिए अलग अलग गाइडलाइंस तैयार की गई हैं। देखते हैं कि गृह मंत्रालय की ओर से रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन के लिए अलग अलग गाइडलाइंस जो तैयार की गई हैं वो क्या है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि रेड जोन में कई तरह के प्रतिबंध होंगे, ग्रीन और ऑरेंज जोन में काफी छूट दी गई है। जाने किस जोन में है आपका जिला और किस जोन में मिलेगी किस तरह की छूट। लॉकडाउन 3 के लिए सभी जोन्स के लिए जो मुख्य दिशा निर्देश हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं। सबसे पहला जो निर्देश जारी है वो क्या है, लॉकडाउन 3 के दौरान पूरे देश में शाम 7 बजे से सुबह 7 बजे तक जरूरी सेवाओं को छोड़कर लोगों को बाहर निकलने की इजाजत नहीं होगी। इस दौरान लोगों की आवाजाही रोकने के लिए स्थानीय प्रशासन धारा 144 लागू कर सकता है।
इस दौरान रेल, हवाई, मेट्रो, अंतर्राज्यीय बस सेवाएं नहीं चलेंगे। स्कूल, कॉलेज व अन्य शैक्षिक संस्थान, hotel, restaurant, bar, cinema hall, mall आदि बंद रहेंगे। धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक और खेल से जुड़े जमावड़े पहले की तरह प्रतिबंधित रहेंगे। पूरे देश में 65 से अधिक उम्र के बुजुर्गों और 10 साल के कम उम्र के बच्चों के साथ ही गर्भवती महिलाओं और गंभीर बीमारी से ग्रस्त मरीजों के घर से निकलने पर पाबंदी रहेगी। वे सिर्फ जरूरी काम से या फिर इलाज के लिए बाहर जा सकते हैं, लेकिन राहतों का पैकेज भी कम नहीं होगा। ध्यान देने की बात है कि 65 से अधिक उम्र के बुजुर्गों और 10 साल से कम उम्र के बच्चों और गर्भवती महिलाओं, गंभीर बीमारी से ग्रस्त मरीजों, इनके घर से निकलने पर पूरी तरह से पाबंदी रहेगी। सिर्फ इलाज के लिए ही वो बाहर जा सकते हैं, लेकिन उनके लिए कुछ राहतें भी हैं। red zone में सीमित सेवाएं हासिल होंगी, लेकिन ग्रीन और orange zone में कंटेनमेंट एरिया और उसके चारों ओर बफर जोन को छोड़कर बाकी क्षेत्रों में नाई की दुकान, शराब, सिगरेट, पान, गुटखा और तंबाकू की दुकानों को खोलने की अनुमति मिलेगी। ग्रीन जोन में तो मॉल भी खुलेंगे। जाहिर है कि देश का बड़े हिस्से में कारोबार शुरू हो जाएगा। हर सप्ताह इसकी समीक्षा होगी। वस्तुतः लॉकडाउन खोलने का क्रम फेज 3 से शुरू हो जाएगा। नए दिशा निर्देश में Red, orange और ग्रीन जोन के लिए अलग अलग राहत का ऐलान किया गया है। इनमें शहरी और ग्रामीण इलाकों में अलग अलग राहत दी गई है। अभी तक red zone वाले जिलों में किसी भी तरह की गतिविधि की इजाजत नहीं थी, लेकिन अब कंटेनमेंट एरिया और उसके चारों ओर के बफर जोन को छोड़कर बाकी जिले में कई गतिविधियों की अनुमति दी गई है। तो चलिए अब विस्तार से देखते हैं कि red zone का मतलब क्या है और लॉकडाउन में red zone में कौन कौन सी पाबंदियां होंगी। red zone सबसे खतरनाक है। red zone का अर्थ है कि यहाँ पर संक्रमण की चपेट में कई लोग आ चुके हैं और इसके बढ़ने या यहाँ की वजह से कहीं दूसरी जगह संक्रमण के बढ़ने की आशंका काफी अधिक है। यानी red zone में कोरोना के बढ़ने की या फिर यहाँ से किसी दूसरी जगह कोरोना संक्रमण के बढ़ने की आशंका काफी ज्यादा है। red zone के रूप में जिलों का वर्गीकरण सक्रिय मामलों की कुल संख्या, पुष्टि किए गए मामलों की दर को दोगुना करने, जिलों से परीक्षण और निगरानी फीडबैक की सीमा को ध्यान में रखेगा। अब हम देखते हैं कि वहां red zone में कौन कौन सी अनुमतियां हैं और कौन कौन सी पाबंदियां हैं। red zone में रिक्शा, ऑटो, टैक्सी और ओला उबर जैसी टैक्सी को चलाने की इजाजत नहीं होगी। यहाँ सैलून, स्पा, ब्यूटी पार्लर भी नहीं खुलेंगे और साथ ही यहाँ बसें भी नहीं चलेंगी।
यहाँ निजी वाहन से कुछ सेवाओं के लिए लोगों को आने जाने की अनुमति होगी, लेकिन कार में ड्राइवर के अलावा केवल 2 लोग ही बैठ सकेंगे। ध्यान रखेंगे, केवल 2 लोग ही बैठ सकेंगे। दोपहिया वाहनों की स्थिति में केवल चलाने वाले को ही आने जाने की अनुमति होगी, यानी बाइक पर भी मोर देन वन राइडर्स जो है वो परमिटेड नहीं है, अलाउड नहीं है। SEZ means special economic zone और EOU export oriented units के साथ साथ औद्योगिक शहरों और क्षेत्रों को कामकाज के लिए पूरी तरह से छूट दे दी गई है। इसके साथ ही जरूरी सामान, दवा, मेडिकल उपकरण और उनके लिए अन्य सामान बनाने की इकाइयां समेत पूरे सप्लाई चेन के साथ ही IT hardware की इकाइयों को भी छूट दी गई है। मजदूर आधारित जूट और पैकेजिंग उद्योग को सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन की शर्त के साथ काम करने की छूट होगी। प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, IT सेवाओं, call centre, cold storage, warehousing सेवाओं और निजी सुरक्षा गार्ड को काम करने की छूट दी गई है। आइए देखते हैं अब शहरी Red जोन के लिए विशेष प्रावधान कौन कौन से हैं। पहला, सबसे पहले जो प्रावधान है वो है केवल वही कंस्ट्रक्शन का काम होगा जहां मजदूरों के रहने की व्यवस्था होगी, वे बाहर से मजदूर लाकर काम नहीं कर सकेंगे। मॉल और बाजार बंद रहेंगे, लेकिन कॉलोनी और रिहायशी और अलग थलग वाली सभी दुकानों को खोलने की अनुमति दे दी गई है। इनमें जरूरी और गैर जरूरी का अंतर नहीं किया गया है। ई-कॉमर्स को केवल जरूरी सामान सप्लाई करने की अनुमति होगी, गैर जरूरी सामान बेचने पर प्रतिबंध जारी रहेगा। सभी निजी ऑफिस को खोलने की इजाजत दी गई है, लेकिन केवल 33% स्टाफ के साथ ही काम कर सकेंगे, बाकी स्टाफ घर से काम करेगा। सभी सरकारी ऑफिस खुले रहेंगे जहां उप सचिव से ऊपर के सभी अधिकारी मौजूद रहेंगे, लेकिन बाकी स्टाफ में केवल 33% से काम चलाना होगा। रक्षा, स्वास्थ्य, police, jail, home guard, civil defence, fire service, आपदा प्रबंधन, NIC, custom, FCI, NCC, Nehru Yuva Kendra और नगर निगम को पूरी छूट रहेगी। ग्रामीण इलाके के Red जोन में कौन सी छूट मिली है? तो वो है ग्रामीण इलाके में स्थिति Red जोन वाले जिलों में कंटेनमेंट एरिया और बफर जोन को छोड़कर पूरे जिले में सभी तरह की आर्थिक और कंस्ट्रक्शन गतिविधियों की छूट होगी, जिनमें मनरेगा, फूड प्रोसेसिंग इकाइयां और ईंट भट्टा भी शामिल है।
सभी दुकानें और मॉल खुलेंगे और कृषि से जुड़ी किसी भी गतिविधि पर कोई रोक नहीं होगी। बैंक, इंश्योरेंस समेत सभी तरह की फाइनेंशियल गतिविधियां पूरी तरह से चालू रहेंगी। आंगनबाड़ी समेत महिलाओं, विधवाओं, बुजुर्गों और बच्चों की देखभाल के लिए बने विशेष आश्रमों को काम करने की छूट दी गई है। यहाँ कुरियर और पोस्टल सेवाओं की भी इजाजत होगी। दोस्तों, आइए अब देखते हैं कि ऑरेंज जोन का क्या मतलब है और लॉकडाउन अवधि में ऑरेंज जोन में कौन कौन सी पाबंदी है और कौन कौन सी अनुमति है। वे जिले जिन्हें न तो लाल और न ही हरे रंग के रूप में परिभाषित किया गया है, उन्हें ऑरेंज जोन के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा। जब किसी रेड जोन के क्षेत्र में 14 दिन तक कोई नया केस नहीं मिलता है तो उसे रेड से बदलकर ऑरेंज जोन में शिफ्ट कर दिया जाता है। इस तरह के जोन में वो इलाके या जिले आते हैं जहां से संक्रमण के कुछ मामले निकलकर सामने आते हैं। तो दोस्तों, ऑरेंज जोन में हमें जो अनुमति मिली है वो है रेड जोन में प्रतिबंधित ओला, उबर जैसी टैक्सी को भी ऑरेंज जोन में चलाने की छूट दी गई है, लेकिन वे केवल एक ही पैसेंजर को बिठा सकेंगे। यहाँ दोपहिया वाहन पर पीछे सवारी बिठाने की इजाजत दी गई है जो रेड जोन में नहीं है। कुछ सेवाओं के लिए लोगों को एक से दूसरे जिले में आने जाने की अनुमति होगी। बसों को यहाँ भी चलाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। आइए अब हम जानते हैं कि ग्रीन जोन का मतलब क्या होता है और लॉकडाउन अवधि में ग्रीन जोन में हम पर कौन कौन सी पाबंदियां लगाई गई हैं। ग्रीन जोन में वह जिले शामिल होंगे जहां अभी तक कोई मामला नहीं आया या पिछले 21 दिनों में कोई पुष्ट मामला नहीं हुआ। इस जोन का अर्थ संक्रमण मुक्त है। ध्यान देंगे, ग्रीन जोन का क्या मतलब है? संक्रमण मुक्त होना। हालांकि इस दौरान कहीं भी भीड़ इकट्ठा होने या सोशल डिस्टेंसिंग की बात माननी जरूरी है। ग्रीन जोन के अंदर भी जिन लोगों को क्वारंटाइन में रखा जाएगा उन्हें किसी भी तरह के मेल जोल की इजाजत नहीं होगी। ये तो थी पाबंदियां। अब देखते हैं कि कौन कौन सी अनुमति है हमें ग्रीन जोन वालों को। तो वो है ग्रीन जोन वाले इलाकों में राष्ट्रीय स्तर पर लागू प्रतिबंधों के अलावा कोई प्रतिबंध नहीं होगा। सभी तरह की आर्थिक गतिविधियों की यहाँ पूरी तरह से छूट होगी। यहाँ 50% सवारी के साथ बसें चलाने की अनुमति होगी। वे ग्रीन जोन वाले जिले से दूसरे ग्रीन जोन वाले जिलों में भी आ जा सकेंगे। मॉल समेत सभी तरह की दुकानें खुलेंगी। ई-कॉमर्स से भी सभी सामानों की डिलीवरी होगी।
ग्रीन जोन के लिए कुछ शर्तें जो हैं वो बदली हैं। वो शर्त क्या है? तो गृह मंत्रालय की ओर से लॉकडाउन 3 के लिए गाइडलाइन जारी करने से पहले स्वास्थ्य मंत्रालय ने ग्रीन जोन की शर्त को बदल दिया है। पहले उन जिलों को ग्रीन जोन में माना जाता था जिनमें पिछले 28 दिन से कोरोना का कोई रिकॉर्ड नहीं है, कोई केस नहीं आया है, लेकिन अब इसे घटाकर 21 दिन कर दिया गया है। इस तरह अब देश में कुल 319 जिले ग्रीन जोन में आ गए हैं और केवल 130 जिले ही red जोन में हैं। बाकी बचे 284 जिले ऑरेंज जोन में हैं। आइए देखते हैं दोस्तों, ये कंटेनमेंट एरिया क्या होता है। वैसे तो केंद्र ने कोरोना वायरस को रोकने के लिए कंटेनमेंट एरिया तय करने का अधिकार स्थानीय प्रशासन पर छोड़ दिया है, लेकिन वह शहरी इलाकों में किसी बिल्डिंग से छोटा और पूरे शहर से बड़ा नहीं हो सकता है। सुविधानुसार प्रशासन किसी मोहल्ले, थाना या निगम के एरिया को कंटेनमेंट एरिया घोषित कर सकता है। इसी तरह ग्रामीण इलाके में यह कम से कम पूरा गांव और अधिक से अधिक एक ब्लॉक तक हो सकता है। कंटेनमेंट एरिया में रहने वाले सभी लोगों के लिए आरोग्य सेतु ऐप का मोबाइल में डाउनलोड करना होगा ताकि कोरोना के फैलने की आशंकाओं पर कड़ी नजर रखी जा सके। लॉकडाउन फेज 3 में रेलवे ने भी कुछ राहत दी हुई है। ये राहत कौन कौन सी है देखते हैं। सरकार ने फंसे हुए छात्रों, प्रवासी श्रमिकों, पर्यटकों, तीर्थयात्रियों आदि को स्पेशल ट्रेन से आवाजाही की अनुमति दी है। इसके तहत आज 6 स्पेशल ट्रेन चलाने की अनुमति दी गई है। आगे भी रेल मंत्रालय और राज्यों के अनुरोध पर एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए ट्रेनें चलाई जा सकती हैं, लेकिन सामान्य तौर पर ट्रेनों की आवाजाही बंद रहेगी। एक और अहम जो जानकारी है वो क्या है लॉकडाउन को बढ़ाने के संबंध में, वो है प्रधानमंत्री मोदी के साथ सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने लॉकडाउन पर चर्चा की थी। अधिकतर की राय थी कि कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉकडाउन जारी रहे। हालांकि कुछ राज्यों ने लॉकडाउन के साथ आर्थिक गतिविधियों को शर्तों और सावधानियों के साथ चालू करने पर जोर दिया। अगर आपको हमारा यह वीडियो, हमारा यह प्रयास पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक बटन को हिट करें और इस तरह की अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।
दोस्तों में शेयर करें।
धन्यवाद।
धन्यवाद। एक बार और बोलो, क्लियर ही बोल दिया है बीच में।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया हो तो लाइक बटन को हिट करें। इस तरह की अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इन जानकारियों को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।